करन जोहर की अगले फिल्म जुग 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 जुजल थी ठीटर्स में रिलीस होने वाली है ऐसे में फिल्म के आक्टर्स कियारा और वरुन फिल्म को प्रोमोट करने में काफी विजी दिखाई दे रहे हैं लेकिन हाली में फिल्म के प्रोमोशन के दौरान उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया, जुसके बाद वो सोशल मीडिया पर लोगों के निशाने पर आगे। सोशल मीडिया पर दोनों को जम कर ट्रोल किया जा रहा है। दरसल एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जुसमें देखा जा सकता है कि वरुंधवन और कियारा आदवानी अपने फिल्म को प्रमोट करने के लिए मुंबई की मेच्चो में सफर कर रहे हैं। मेच्चो में सफर के दौरान ये दोनों आक्टस बड़ा पाव इंजोई करते नजर आए। बस फिर क्या था लोगों ने उन्हें च्रोल करना शुरू कर दिया। लोगों ने इस बात पर आपती जताई कि जब मेच्चो में कुछ खाना अलाओ नहीं हैं तो स्टार्स को ये प्रिवलेज क्यों दिया जा रहा है। मुंबई मेच्चो के तरफ से ये दोगला वहवार क्यों किया जा रहा है। इसे के साथ इस फिल्म की स्टार् कास्ट ने मेच्चो की सफर के दोरान दूसरी नियमों की धच्चियां भी उडाई। इस वीडियो के सामने आने के बाद लोग उन्हें जम कर चूल कर रहे हैं। इस वीडियो को कई सारे reactions मिल रहे हैं जिसमें एक शखस ने लिखा है कि मेटरो में खाने की इजाजत नहीं हैं लेकिन इनहें देखो पूरी कि पूरी VIP treatment मिल रहे हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट और फिल्म की गाने को लेकर विवात खड़ा हो चुका है इस फिल्म को लेकर भिहार का एक शक्स ने दावा किया था कि करण जोहर ने उनकी स्क्रिप्ट को चुराया है यह उनकी फिल्म है करण जोहर की नहीं इसके अलावा पाकिस्तारी सिंगर ने भी विडियो में आसपास के लोगों को मास्क पहने देखा जा सकता है लेकिन वरुन धवन, कियारादवानी और अनल कपूर ने अपने चेहरे पर मास्क नहीं डगाया हाला कि अभी तक स्टार कास्ट से इस मामले में कोई भी रेक्शन सामने नहीं आया है ये देखना काफी इंट किया है, झालो नहीं डबसे मामले में कोई लेकिन से जाराथ हुआ है है, इस अविकन ऊवर।